Hello friends, welcome to my channel Crack Civil Services. Friends, आज की CurrentAffairs series में इम्पॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि लोनार झील का जो पानी है वो गुलाबी हो गया है। lonar lake का वाटर pink हो गया है। इसी के रिगार्डिंग बॉम्बे हाई कोर्ट ने रिपोर्ट मांगी है NEERI से और ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया से। इस न्यूज़ को डिटेल में डिस्कस करते हैं। आप लोग इमेज में देख सकते हैं, ये हमारा lonar lake है और इसका जो वाटर है वो pink हो गया है, गुलाबी हो गया है। रिसेंटली बॉम्बे हाई कोर्ट ने lonar lake की एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट मांगी है। बॉम्बे हाई कोर्ट इस रिपोर्ट के थ्रू जानना चाहता है कि एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण का lonar lake पर क्या असर पड़ रहा है। ये रिपोर्ट कौन कौन देगा? National Environmental Engineering Research Institute यानी NEERI और Geographical Survey of India G S I दोनों मिलकर lonar lake की environmental impact assessment report Bombay high court को देंगे। lonar lake कहाँ पर पड़ता है? लोकेशन इम्पॉर्टेंट है, ये maharashtra के Buldhana District में पड़ता है। पिछले कुछ दिनों से इसका जो पानी है वो गुलाबी होता चला जा रहा है, हल्का हल्का सा लाल होता चला जा रहा है। इसीलिए वहाँ के लोकल एडमिनिस्ट्रेशन पहले lonar lake का पानी इस तरीके से दिखता था, एकदम ब्लू, लेकिन अब जो lonar lake का पानी है वो रेड और pink सा होता चला जा रहा है। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा कंटेंट थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ से आप लोगों को बेस्ट कंटेंट मिलता रहेगा। इस वीडियो को आप लोग रेट एंड रिव्यू कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मुझे आप लोगों के कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। आप लोग जितना इंटरैक्टिवली पढ़ते हैं मुझे उतना मज़ा आता है आप लोगों को कंटेंट देने में। इस कंटेंट की अगर आप लोगों को पी डी एफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। lonar lake के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। Lonar Lake also known as Lonar crater, जो हमारी लोनार झील है ये क्रेटर झील है। मतलब crater lake क्या होता है मैं आप लोगों को समझाती हूँ।
जब अर्थ की सरफेस पर कोई मीटियोराइट टकराता है, मतलब जब पृथ्वी की सतह पर कोई उल्कापिंड टकराता है तो वहाँ पर एक गड्ढा हो जाता है और उस गड्ढे में पानी भर जाता है, तो वो जो लेक हमारा बनता है उसे हम crater lake के नाम से जानते हैं। ये अपने आप में इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है, ये एक notified national geo heritage monument है, तो आप लोग को याद रखना है कि ये एक हमारा जियो हेरिटेज मॉन्यूमेंट है। ये सलाइन वाटर लेक है, मतलब ये खारे पानी की झील है। और लोकेशन मैंने आप लोग को बता ही दी, ये Buldhana District में लोकेटेड है maharashtra के। इसकी जो शेप है वो कैसी है, ओवल शेप है। देखिए इस तरीके की शेप है, मैंने आप लोगों को इमेज में दिखाई थी। ये कब बना था मैंने आप लोगों को बता दिया, मीटियोराइट के हिट करने से बना था। अर्थ की सतह पर एक मीटियोराइट आके टकराया था। फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा फैक्ट्स में मिस्टेक है, फिफ्टी थाउजेंड ईयर अगो, आप लोगों को इसे करेक्ट कर लेना है। पचास हजार साल पहले अर्थ की सरफेस पर एक उल्का पिंड आके टकराया था, उसकी वजह से गड्ढा हो गया था और उसमें पानी भर गया था, तो एक हमारा ओवल शेप लेक बन गया था जिसे हम lonar lake के नाम से जानते हैं। अब हम देखते हैं ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया का काम क्या होता है। ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया का ये काम होता है कि वो लगातार कोशिशें करता रहता है, एफर्ट्स करता रहता है जो हमारी जियो हेरिटेज साइट्स हैं उनके आइडेंटिफिकेशन के लिए, मतलब उनकी पहचान करने के लिए और साथ में उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए।
Lonar lake का पानी नीले से गुलाबी क्यों हो गया है? ये Algal Bloom की वजह से हुआ है। Algal Bloom कब होता है? देखिए, जब किसी लेक में या फिर किसी वाटर बॉडी में न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाते हैं और जो हमारे एल्गी होते हैं इनकी पॉपुलेशन बर्स्ट हो जाती है, ऑल ऑफ सडन इंक्रीज हो जाती है, तो इसे हम क्या कहते हैं? Algal Bloom कहते हैं। Algal Bloom की वजह से जो कलर है वो चेंज हो गया है, ब्लू से पिंक सा रेडिश सा हो गया है। lonar lake के पानी का जो कलर चेंज हुआ है उसके पीछे दो और रीजंस माने जा रहे हैं। Change in salinity, Lonar lake का जो खारापन है, सैलिनिटी है, वो बदली है। क्यों बदली है? देखिए, गर्मियाँ पड़ रही हैं और इवेपोरेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, पानी जो है वो भाप बन के उड़ रहा है, इस वजह से क्या हुआ है, सैलिनिटी बढ़ गई है। lonar lake का जो खारापन है वो बढ़ गया है और ये एक रीज़न माना जा रहा है lonar lake के वाटर के कलर चेंज होने के पीछे। तीसरा रीज़न क्या है? Biological change. देखिए, लॉकडाउन में जो लेक है उसके साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं हो रही है, कोई डिस्टरबेंस नहीं हुआ है, तो कह रहे हैं कि ये जो पानी का कलर बदला है ये नेचुरली बदला है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है, मेरा कंटेंट थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ से आप लोगों को बेस्ट कंटेंट मिलता रहेगा। एक्टिवली पार्टिसिपेट कीजिए आप लोग, इस वीडियो को रेट एंड रिव्यू कीजिए कमेंट सेक्शन में, मुझे आप लोगों के कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। आप लोग जितना एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे मुझे उतना अच्छा लगेगा कंटेंट प्रोवाइड कराने में। अगर आप लोगों को इस कंटेंट की पी डी एफ चाहिए तो आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। Thank you so much friends.